अक्षांशीय या शीतोष्ण कटिबंधीय वनस्पति या वन, इसके बारे में चर्चा करते हैं। मध्य अक्षांश या शीतोष्ण कटिबंधीय वनस्पति या वन का विस्तार जो है मध्य अक्षांशों में, यहाँ घास एवं वन दोनों प्रकार की यहाँ वनस्पतियाँ मिलती हैं। मध्य अक्षांशीय क्षेत्र की जो वनस्पति है को निम्न भागों में बांटा गया है। मुख्य रूप से इनको तीन भागों में बांटा गया है। प्रथम देखते हैं शीतोष्ण कटिबंधी कटिबंधीय पतझड़ वन, यानी कि मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों में शीतोष्ण कटिबंधीय जो वनस्पति है उनमें भी कई लगभग तीन प्रकार हैं। तो शीतोष्ण कटिबंधीय पतझड़ वन, इन वनों की अगर हम बात करते हैं तो ये महाद्वीपों के पूर्वी भागों में पाए जाते हैं। इनका जो वितरण है भूतल पर वो उत्तरी अमेरिका, पश्चिमी यूरोप, चीन के पूर्वी भाग और जापान क्षेत्रों में ये वन पाए जाते हैं। इन वनों की अगर हम विशेषताओं पर ध्यान दें तो ग्रीष्म का जो तापमान है, औसत जो तापमान है वो 21 डिग्री से 27 डिग्री सेल्सियस तक रहता है और जबकि शीतकाल में इसका औसत तापमान क्षेत्रों का 22 डिग्री से 15 डिग्री सेल्सियस तक पाया जाता है। औसत जो वर्षा है इन क्षेत्रों की वो 70 से 150 सेंटीमीटर के बीच रहती है। यहाँ शीतकाल में जो पेड़ हैं वो अपनी पत्तियाँ गिरा देते हैं, इसलिए ये जो हैं पतझड़ वन है। इन वनों की पत्तियाँ चौड़ी होती हैं, वृक्ष सघन पाए जाते हैं और वृक्षों की जो ऊंचाई है वो 20 से 25 मीटर तक मिलती है। इस शीतोष्ण कटिबंधीय पतझड़ वन के जो मुख्य वृक्ष हैं उनमें है मुख्य रूप से oak, beech, elm, basswood, chestnut, maple, hickory, ash, elm, अखरोट, भोजपत्र आदि। इन वनों से जो प्राप्त लकड़ी है उसका जो उपयोग है मुख्य रूप से फर्नीचर और दैनिक उपयोग की जो वस्तुएं बनती है उसमें किया जाता है। उसका जो दूसरा जो प्रकार है शीतोष्ण कटिबंधीय कोणधारी या टेगा वन, इनका जो वितरण है केवल उत्तरी गोलार्ध में है। टेगा वनों को बोरियल वन भी कहा जाता है। इनका जो क्षेत्र है वो उत्तरी अमेरिका के कनाडा, अलास्का एवं ग्रीनलैंड, यूरेशिया में साइबेरियाई क्षेत्र और यूरोप के उत्तरी भागों में ये वन पाए जाते हैं। विशेषताओं की अगर हम बात करें तो यहाँ इनकी जो पत्तियाँ हैं वो नुकीली होती हैं। इन वनों में जो वृक्ष पाए जाते हैं उनकी जो पत्तियाँ हैं वो नुकीली सुई के समान होती हैं। शीतकाल यहाँ लंबा चलता है, शीतकाल में यहाँ हिमपात होता है। वर्षा थोड़े समय के लिए ग्रीष्म काल में होती है जिसका जो औसत है वो 25 से 100 सेंटीमीटर के मध्य रहता है। ग्रीष्म काल का जो समय है वो तीन से चार माह का होता है और उस समय यहाँ जो तापमान का औसत है वो छः डिग्री के आसपास रहता है।
यहाँ के वनों के वृक्षों का आकार शंकुनुमा होता है। मुख्य वृक्षों की अगर हम बात करें तो इसमें स्प्रूस, पाइन, फर, बेतुल, पॉपुलर आदि वृक्ष यहाँ पाए जाते हैं। यहाँ की जो लकड़ियाँ हैं वो मुलायम हैं और उनका आर्थिक दृष्टिकोण से उपयोग बहुत ज़्यादा होता है, तो वो काफ़ी महत्वपूर्ण होती हैं। इन लकड़ियों का उपयोग मुख्य रूप से जलयान निर्माण में, कागज़, लुगदी, फर्नीचर, मुख्य रूप से कागज़, लुगदी और जलयान निर्माण में सबसे ज़्यादा इनका उपयोग होता है। उसके बाद में फर्नीचर, दिया सिलाई उद्योग आदि उद्योगों में यहाँ की लकड़ियों का काफ़ी उपयोग होता है। कटिबंधीय जो वनस्पति है उसका जो तीसरा जो प्रकार है जिसको शीतोष्ण कटिबंध घास क्षेत्र कहा जाता है, हम इसकी अगर बात करें तो इसका जो वितरण है वो दोनों गोलार्धों में 30 डिग्री से 40 डिग्री के मध्य दोनों अक्षांश दोनों गोलार्धों के अक्षांशों में पाया जाता है। यहाँ जो घास के मैदान है वो महाद्वीपों के मध्यवर्ती भाग में पाए जाते हैं, जहाँ महाद्वीपीय प्रकार की जलवायु पाई जाती है। इन घास क्षेत्रों की अगर विशेषताओं की हम ध्यान ध्यान करें तो ग्रीष्मकाल का यहाँ औसत तापमान है वो 26 से 32 डिग्री सेल्सियस तक बना रहता है, जबकि शीतकाल का जो औसत तापमान है वो 15 डिग्री सेल्सियस तक मिलता है। वर्षा का जो औसत है वो 25 से 75 सेंटीमीटर के बीच पाया जाता है। इस क्षेत्र में जो घास, यहाँ जो घास की लंबाई है वो लगभग 1.3 से 3 मीटर के मध्य इसकी लंबाई पाई जाती है घास की। इस क्षेत्र में जो मिलने वाली घास के जो क्षेत्र हैं वो निम्न है और निम्न क्षेत्रों में अलग-अलग नामों से इनको जाना जाता है, घास क्षेत्रों को या घास के मैदानों को। प्रेरी घास क्षेत्र संयुक्त राज्य अमेरिका था कनाडा में। यहाँ जो घास पाई जाती है पॉइंट पाँच मीटर से तीन मीटर तक की लंबी घास यहाँ पाई जाती है। स्टेपी जो घास क्षेत्र है वो यूरोपीय जो रू, रूस है उस क्षेत्र में। पंपास घास के जो क्षेत्र हैं वो दक्षिणी अमेरिका में, अर्जेंटीना। वेल्स जो घास क्षेत्र है दक्षिणी अफ्रीका में, डाउन्स घास क्षेत्र ऑस्ट्रेलिया में, कैंटबरी जो घास क्षेत्र है न्यूजीलैंड में, पुस्ता जो घास क्षेत्र है वो हंगरी में। मतलब ये जो अलग-अलग जो नाम हैं घास क्षेत्रों के, तो ये अलग-अलग जो क्षेत्र हैं उन क्षेत्रों में इनको अलग-अलग नामों से जाना जाता है, जबकि ये घास हैं शीतोष्ण कटिबंधीय घास के क्षेत्र। नेक्स्ट वन की अगर हम बात करें तो नंबर छः है टुंड्रा वनस्पति या टुंड्रा वन। ये जो वन है केवल उत्तरी गोलार्ध के आर्कटिक क्षेत्र में पाए जाते हैं। यहाँ टुंड्रा प्रकार के वनस्पति जैसे मॉस, लाइकेन्स अर्थात काई और दलदली जो वनस्पति है वो यहाँ थोड़ी बहुत उगती है, उसका विकास होता है। ये जो क्षेत्र है प्राय बर्फ के नीचे दबे रहते हैं। प्रादेशिक अगर स्थिति के आधार पर इन क्षेत्रों में इस वनस्पति का विभाजन करें तो दो भाग यहाँ पाए जाते हैं। एक है आर्कटिक टुंड्रा वन, तो ये जो आर्कटिक टुंड्रा वन है ये उत्तरी अमेरिका तथा यूरेशिया के उत्तरी भागों में इनका विस्तार है, जबकि अल्पाइन जो टुंड्रा वनस्पति है वो पर्वतीय भागों में पाई जाती है। यहाँ जो वनस्पति और मरुस्थलों के समान है, क्योंकि यहाँ का जो भाग है बिल्कुल मरुस्थलों के समान है, वनस्पति विहीन क्षेत्र है और बहुत ही कम यहाँ वनस्पति का विकास होता है और उनकी जो अवधि होती है, बहुत जीवन चक्र जो होता है यहाँ की वनस्पति का वो बहुत ही अल्प होता है। अल्प समय के लिए, अल्प समय में अपना जीवन चक्र पूर्ण कर लेती है यहाँ की वनस्पति। ऐसे क्षेत्रों को ठंडे मरुस्थल भी कह सकते हैं क्योंकि ये वनस्पति विहीन क्षेत्र होते हैं। यहाँ जो वर्षा होती है वो 40 सेंटीमीटर और वो भी हिम के रूप में होती है। तापमान यहाँ हमेशा हिमांक से नीचे बना रहता है। या मरुस्थलीय वन, ये जो वन है महाद्वीपों के पश्चिमी भागों में पाए जाते हैं। इनका जो विस्तार है अक्षांश हम देखें तो 20 डिग्री से 30 डिग्री अक्षांशों के मध्य दोनों गोलार्धों में मरुस्थलीय प्रकार की वनस्पति का विस्तार पाया जाता है। ये जो मरुस्थल है मुख्य बड़े मरुस्थल हैं और इनमें हम देखें तो अफ्रीका का कालाहारी और सहारा मरुस्थल, दक्षिणी अमेरिका के अटाकामा एवं पेरू मरुस्थल, एशिया में थार, अरब, सिकियांग और मंगोलिया का मरुस्थल, संयुक्त राज्य अमेरिका में कोलोराडो का सोनोरन मरुस्थल आदि ये क्षेत्र जो हैं उन इन क्षेत्रों में मरुस्थलीय प्रकार की वनस्पति पाई जाती है। यहाँ की अगर हम जलवायु विशेषताओं पर ध्यान दें या जलवायु तत्वों पर ध्यान दें तो आप देख सकते हैं कि वर्षा जो है 25 सेंटीमीटर से कम होती है। गर्मियों का जो तापमान है वो 25 से 30 डिग्री सेल्सियस बना रहता है। शीत ऋतु का जो तापमान है, औसत तापमान है वो 12 से 20 डिग्री सेल्सियस तक रहता है। अगर हम इन उपयुक्त दशाओं को देखें तो इस प्रकार के मरुस्थलों में पानी की कमी रहती है, तापमान यहाँ अधिक रहता है। तो यहाँ जो वनस्पति उगेगी वो जीरोफाइटिक होगी, जीरोफाइटिक होगी और वो मरुस्थलीय प्रकार की वनस्पति का यहाँ विकास होगा और वो वनस्पति जो है वो कांटेदार वृक्षों के रूप में उगती है या छोटी-छोटी झाड़ियाँ वहाँ पाई जाती हैं। और मुख्य जो वृक्षों की अगर हम बात करें तो क्रिपोस्ट, अकेशिया, नागफनी जैसे वृक्ष वहाँ पाए जाते हैं। इनकी जो पत्तियाँ हैं वो कांटों के रूप में परिवर्तित हो जाती हैं। इनके वृक्ष की जो छालें होती हैं वो काफ़ी मोटी होती हैं। इनकी जड़ें हैं वृक्षों की वो काफ़ी लंबी होती है।
नेक्स्ट वन की अगर हम बात करें वो है पर्वतीय वनस्पति या पर्वतीय वन। पर्वतीय क्षेत्रों में नीचे से ऊपर की ओर सदाबहार से लेकर शुष्क एवं अल्पाइन वनस्पति पाई जाती है, क्योंकि इसमें एवं उपोष्ण कटिबंध क्षेत्र में स्थित जो पर्वत हैं, जैसे हिमालय पर्वत, आल्प्स पर्वत है, रॉकीज, एंडीज आदि जो पर्वत हैं, इनमें 600 मीटर की ऊंचाई तक उष्ण कटिबंधीय, यानी कि ये जो पर्वतीय क्षेत्र है इनमें 600 मीटर की ऊंचाई तक आपको उष्ण कटिबंधीय सदाबहार तथा उपोष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वनों की बहुतायत आपको मिलेगी। इस प्रकार की वहाँ वनस्पति मिलेगी। अगर 600 मीटर से ऊंचे भागों में आपको उष्ण पर्णपाती वन मिलेंगे, जो शुष्क और अर्धशुष्क झाड़ीदार एवं कांटेदार वनस्पतियों, वनस्पति के समान होते हैं 600 मीटर से ऊंचे भागों में। उष्ण पर्णपाती वन क्षेत्र के ऊपर शीतोष्ण कोणधारी वन पाए जाते हैं। यहाँ चीड़, स्प्रूस, देवदार, डगलस फर, पाइन आदि 3000 मीटर की ऊंचाई पर स्थित होते हैं। 3000 मीटर की ऊंचाई के बाद में आपको अल्पाइन घास जैसी वनस्पति मिलेगी, जैसे टुंड्रा क्षेत्र में पाई जाती है। यह भाग अधिकांशतः बर्फ से ढके रहते हैं।